हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेगर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मों दधा वेसंद मुक्ति तग्य हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं आपका फिर्दे स्वागत है वायगरा के बारे में आपको भी बताने वाला हूं काफी सारे लोग करोडों लोग आज एक बिमारी से ग्रस्त है और वो बिमारी है कि शिस्ना का कड़क नहीं होना कठोर नहीं होना या उसको बोलते इरेक्टाइल डिसफंक्शन शिस्ना में टेंशन नहीं आना और उसे सेक् पाना को लोग बजार में जाते हैं कि मिसके पास में जाके परबारे वो दवाई खरीद आपको बताऊंगा और बाद में मैं आपको यह बताऊंगा कि नपून सकत वह आता है जिसमें कफोरता नहीं आती शिस्न में उसके लिए क्या हिलाज है 1998 में 1998 फाइजर कमपनी ने यह दवाई का खोच किया एक्चुली यह दवाई फाइजर कमपनी पल्मोन्री हाइपरेटेंशन नाम के बिमारी के लिए एक दवाई का खोच कर रहे थी उसमें रिसर्च चालू था और यह सिल्डाना फिल है उसमें कंटेंट है केमिकल कंटेंट सिल्डाना फिल तो वो पल्मोंदरी हाइपरटेंशन के लिए दवाई का रिसत चालू था जिसमें वो देख रहे थे कि पल्मोंदरी हाइपरटेंशन में जो खून की नाडियां है वो ये दवाई देने से फैल जाती है या फैल गई तो फिर पर्मोनोरी हाइपरटेंशन ठीक हो जाएगा और उनको उसमें सफलता भी मिली ऑगर उनको ये मालूम पड़ा उसके साथ-साथ कि ये जब दवाई हम पर्मोनोरी हाइपरटेंशन के लिए दे रहे है तो उसके हो रहा है मतलब सिसने में कचतरता भी आ रही है पिए जैसे उनको ये मालम हुआ कि city नहीं है कि इरेक्षिं हो रहा है और जिनको नपोंसकत passado का problem था जिसमें जिद्ध तो उन्होंने अरबोह रूपाय कमाएं क्योंकि यह दवाई-वाहरा के नाम से फेमोस होगी दुनिया बर में और हम नारिया ने बहुत धुम कर दिया फोरी दुन्या में पिर काफी सारे कंपऊनी बाद में डवऑय बनाय और अभी वाईगरा के नाम से मतलब फाइजर ने बनाय मगरी काफी नाम से ये इंट बजार में उपलब्ब्ध है है हुँ फोताक या कोन का बहता बहुत जादा हो जाता है मतलब जो से दस गुना ज्यादा शिस्ण में खून जाता है करिपड़ी 200-200 ठाइसो मिलीलीटर मतलब आदा पाई से एक पाई तक खून अंदर शिस्ण में जाता है प्रवेश कर लेता है और उसने शिस्ण में कठोरता आती है और वो टाइट हो जाता है उससे फिर सेक्स करना संबह होता है तो लोग दवाई लेते हैं और दवाई लेने के बाद में भी कभी-कभी लोगों को कठोरता नहीं आती है नपून-सकतब वैसे रहता है फिर लोग हमारे पास में आते कि दवाई तो लिया, आप किते भी खाओ कुछ नहीं होगा और दूसरा टेंशन नहीं है मगर four play नहीं किया मतलब six करने के पहले खेल नहीं किया पांच दस मिनिट पंधरा मिनिट एदी four play जिसको बोलते कामक्रिडा वो कामक्रिडा एदी नहीं किया four play नहीं किया तो फिर मिलिगराम की गोली आती है और यह गोली खाने के बाद में शिसन में कठोरता आती है और सेक्स कर सकता है वे तिए यह दवाइस त्री के काम के मतलब महिलाओं के काम के लिए आती कि नहीं उसके बारे में मालूम नहीं है अभी आज मगर पुरुष लोगों किससे भी फायदा होता ने तो क्या करें तो एक इंजेक्शन आता है जिसको बलते हैं पैपे फिर वह शिसन में मिल में दिया जाता है मतलब समझो घड़ी देखी तो घड़ी में तीन बज़े का जो टाइम है और नौ बज़े का टाइम है मतलब तीन और नौ तो ऐसा अंदर वो इंजेक्शन शिस्न में दिया जाता है जिसमें वो इंजेक्शन देने के बाद में लिग में कठोरता आती है और वेक्ती सेक्स कर सकता है वो पेनिस में मतलब शिस्न में वो डाले जाते हैं और जैसा जब सेक्स करना है तो वो उसका बटन जो है बटन दबाने के बाद में उसमें कठोरता आती है सेख्स करने के बाद में फिर से यह उसको मोड यूड कि मतलब उसको मूड के मतलब उसको रख सकते हैं सबसे ज्यादा जो है वह दबाई कितने भी खाओ दिमाग शांत नहीं रहा दिमाग के ऊपर बहुत लोड़ है तो आपको कठोरता नहीं आएंगी सेक्स होंगा नहीं यह दबाई यह दबाई यह सप्लिमेंट है सिल्डना फिल खाके भी 100% इसी गैरेंटी नहीं है कि आपको सेक्स आएंगे उसके लिए हस्बन वाइफ दोनों ने पती पत्न ने आना काउंसिलिंग करना अपने दोनों को समझ के लिए ना दोनों ने अच्छे रिस्ते बनाना जो भी प्रॉब्लेम्स दोनों में उसका हल न मुझे नपू सकत है कैसे बोलना तो यह वीडियो लोगों को जरूर शेयर करो आपको अच्छा लगाता आप सब्सक्राइब करो लाइक करो और सब्सक्राइब करने के बाद में जो बेल आएंगे ना उसको भी हिट करो ताकि मेरे काफी सारे वीडियो जो आते है वो आपको सबसे पहले मालूमत होंगी अब आपके फ्रेंड्स में फैमिली में जरूर वीडियो शेयर कीजेगा हमारा मीशन जो है सबके लिए मानसिक स्वास्तिय और व्यसन मुक्त भारत उसमें भी आपका हाथ लग जाएंगा थैंक्यू भेरी मच्छ